अधिवासी संस्क्रती को आगे बढ़ाते हुए ग्राम पंचाथ ओखला एवं आक्या पंचाथ द्वारा अधिवासी बारिला भगोरिया जोल पत्योगिदा का आजन रखा गया जसमें करीब 20 से जादा ग्रामीन चेतरों से अधिवासी समाच के लोगों द्वारा अपने अपने ढोल लेकर आए आधिवासी महिला पुरूशो द्वारा अलग-अलग चोली बना कर माडल की थाप और बासूरी की धुन पर एक दूसरी को गुला लगाते हुए जम कर थरकते नजर आए इस दुरान बलवारा थाना प्रभारी को लाया सहित पुलिस विवस्था भी माकूल रही सर्बंट राजेश चौधरी और परमानंद पटेल ने बताया कि ग्राम पंचात ओखला और आख्या पंचात द्वारा अधिवासी धोल उत्सफ का अजर लखा गया है तो इसमें 20 से जादा ग्रामों से अधिवासी समाज जयन अपने अपने धोल के साथ शामिल हुए इस प्तियोगिताम में प्रथा माने वाले ज्ढोल को प्रश्कार के रूप में 211 रूपए और दुटिय पुरुस्कार को 1111 रूपए और तुटिय को 711 रूपए के पुरुस्कार से नवाजा गया साथ OC Azik दॱ्ख को 500 रूपय इनाम स्वरूब दिये गए ओकला परिसर में संपन हुए भगोरिया हाथ में आदिवासी समाद जन अपने परंपरिक परिधान में नजर आये तो उधर रिवा आधोनेक पोश्याक पहन कर भी शामिल हुए दुरान आदिवासी समाद जनों ने हाट बाजार में सजी जलेबी के दुकानों पर जलेबी का लुफ्त उठाया और अन्य समानों की खरीदारी की आज उकला में अच्छे दरसे भंगोर्या भरा हुआ है और आदिवाशी का में तेवार है, होली वगेरा ये मेला बहुत सारे तेवार रहते हैं और हम बहुत अच्छे से मनाते हैं दोल प्रतियुकता का आई जो नखा गया है जिसके अंदर 20 से अधिक डोल आने के संभाव ना है